ओपीएस अपडेट, इन कर्मचारियों को मिला तोहफा, मिलेगा पुरानी पेंशन योजना का लाभ, वित्त विभाग का आदेश जारी। हिमाचल प्रदेश के सरकारी कर्मचारियों के लिए राहत भरी खबर है। अनुबंध अवधि के कारण जिन कर्मचारियों की 10 साल की नियमित सेवा पूरी न हुई हो, उन्हें अब ओपीएस का लाभ मिलेगा। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद राज्य सरकार के वित्त विभाग ने इस संबंध में आदेश जारी किया है। कर्मचारी अब 30 दिन में अपना विकल्प प्रस्तुत कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश के सरकारी कर्मचारियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। पुरानी पेंशन योजना ओपीएस के अंतर्गत अब उन कर्मचारियों को भी लाभ मिलेगा जिनकी नियमित सेवा अनुबंध अवधि के कारण 10 साल पूरी नहीं हुई है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद राज्य सरकार के वित्त विभाग ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। क्या लिखा है वित्त विभाग के आदेश में? वित्त विभाग के प्रधान सचिव देवेश कुमार ने 10 जून को एक कार्यालय आदेश जारी किया है। इस आदेश के अनुसार उन कर्मचारियों और पेंशनरों को जिनकी 10 साल की नियमित सेवा अनुबंध अवधि के कारण पूरी नहीं हुई, अब ओपीएस का लाभ मिलेगा। इस निर्णय से उन कर्मचारियों को बड़ी राहत मिली है जो अनुबंध सेवा के तहत नियमित किए गए थे। हालांकि इस फैसले को कुछ शर्तों के साथ लागू किया गया है। केवल वही अनुबंध कर्मचारी जो हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग या कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर के माध्यम से चयनित हुए हैं, इस लाभ के पात्र होंगे। यदि किसी कर्मचारी ने ओपीएस के बजाय नई पेंशन योजना एनपीएस का विकल्प चुना है, तो वे अनुबंध सेवा की पेंशन गणना के पात्र नहीं होंगे। अनुबंध और नियमित सेवा के बीच कोई ब्रेक नहीं होना चाहिए। सभी कर्मचारियों को अपने विभागाध्यक्ष के माध्यम से 30 दिन के भीतर विकल्प देना होगा। यदि कोई कर्मचारी नियमित होने से पहले ही अनुबंध अवधि में मृत्यु हो जाती है, तो उसे पेंशन का लाभ नहीं मिलेगा। ओपीएस और एनपीएस में क्या अंतर है? ओपीएस और एनपीएस के बीच कई महत्वपूर्ण अंतर हैं, जिन्हें समझना जरूरी है। ओपीएस रिटायरमेंट के बाद अंतिम वेतन का आधा हिस्सा पेंशन के रूप में मिलता है। एनपीएस पेंशन में कर्मचारी को मूल वेतन का 10% योगदान देना होता है। राज्य सरकार 14% योगदान करती है। ओपीएस पेंशन धारक की मृत्यु पर परिवार को पेंशन मिलती है। एनपीएस पेंशन पाने के लिए एनपीएस फंड का 40% निवेश करना होता है। ओपीएस रिटायरमेंट पर 20 लाख रुपए तक की ग्रेच्युटी मिलती है। एनपीएस ग्रेच्युटी का कोई स्थायी प्रावधान नहीं है।
ओपीएस महंगाई भत्ता दा हर छह महीने में बढ़ता है। एनपीएस महंगाई भत्ता लागू नहीं होता। पेंशन पर कोई टैक्स नहीं देना पड़ता। एनपीएस रिटायरमेंट पर शेयर बाजार के अनुसार मिलने वाले पैसे पर टैक्स देना पड़ता है। यदि आप हिमाचल प्रदेश के सरकारी कर्मचारी हैं और इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी अपने विभागाध्यक्ष के माध्यम से विकल्प प्रस्तुत करें। अगर कोई कर्मचारी या पेंशनर विकल्प नहीं देता तो इसे माना जाएगा कि वह अपनी कॉन्ट्रैक्ट सर्विस को सीसीएस पेंशन रूल्स 1972 के तहत काउंट नहीं करवाना चाहता। पुरानी पेंशन योजना के तहत हिमाचल प्रदेश के कर्मचारियों को यह राहत भरी खबर उनके भविष्य को सुरक्षित बनाने में सहायक होगी। यह निर्णय न केवल कर्मचारियों के लिए बल्कि उनके परिवारों के लिए भी फायदेमंद साबित होगा। पेंशनधारकों को मिला तोहफा, भारत पेंशन भोगी समाज ने किया ये बड़ा ऐलान, जुलाई के 15 से 16 को होगा ये काम। भारत पेंशन भोगी समाज ने पेंशन भोगियों के लिए डिजिटल साक्षरता प्रशिक्षण कार्यशाला का आयोजन किया है, जिसमें लाइफ सर्टिफिकेट, शिकायत निवारण, साइबर सुरक्षा और अधिकार जानकारी सिखाई जाएगी। बेंगलुरु में जुलाई के 15 से 16 2024 को पहला कार्यक्रम आयोजित होगा। भारत पेंशन भोगी समाज ने पेंशन भोगियों के हित में एक महत्वपूर्ण डिजिटल साक्षरता प्रशिक्षण कार्यशाला का आयोजन किया है। इस पहल का उद्देश्य पेंशन भोगियों को डिजिटल कौशल सिखाना और उन्हें तकनीकी रूप से सक्षम बनाना है, ताकि वे अपने पेंशन संबंधी कार्यों को आसानी से ऑनलाइन पूरा कर सकें और साइबर अपराध से बच सकें। कार्यशाला में मिलेगा यह लाभ। लाइफ सर्टिफिकेट, डिजिटल रूप से लाइफ सर्टिफिकेट भरने की जानकारी दी जाएगी। यह सर्टिफिकेट पेंशन की निरंतरता के लिए आवश्यक है और अब इसे ऑनलाइन जमा करने की प्रक्रिया को सरल बनाया जाएगा। शिकायत निवारण, पेंशन भोगी अपनी शिकायतों को सीपेंग्राम्स पोर्टल पर ऑनलाइन दर्ज कर सकते हैं। इस प्रशिक्षण में पोर्टल के उपयोग की पूरी प्रक्रिया सिखाई जाएगी। साइबर सुरक्षा, आजकल साइबर अपराधियों के निशाने पर वरिष्ठ नागरिक और पेंशन भोगी होते हैं। प्रशिक्षण में साइबर सुरक्षा के उपाय और इनसे बचने के तरीके बताए जाएंगे। अधिकार जानकारी, पेंशन भोगियों को उनके अधिकारों के बारे में विस्तृत जानकारी दी जाएगी, ताकि वे अपने हक की सही पहचान कर सकें और उसका लाभ उठा सकें।
कार्यक्रम का उद्देश्य। इस पहल का मुख्य उद्देश्य वरिष्ठ नागरिकों को आवश्यक डिजिटल कौशल से लैस करना है, जिससे वे आत्मविश्वास के साथ डिजिटल दुनिया में नेविगेट कर सकें। यह कार्यक्रम देश के सभी प्रमुख शहरों में आयोजित किया जाएगा, जिससे अधिक से अधिक पेंशनभोगी इसका लाभ उठा सकें। बेंगलुरु में पहला कार्यक्रम। पहला प्रशिक्षण कार्यक्रम जुलाई के 15 से 16 2024 को बेंगलुरु में आयोजित किया जाएगा। यह कार्यक्रम आयकर के प्रधान मुख्य आयुक्त के कार्यालय, कृष्ण हॉल, चौथी मंजिल, central revenue building, Queens road, Bengaluru में होगा। उद्घाटन आयकर आयुक्त श्रीमती अपर्णा द्वारा किया जाएगा। यह दो दिवसीय प्रशिक्षण प्रतिदिन सुबह दस बजकर तीस मिनट बजे से दोपहर एक बजकर तीस मिनट बजे तक चलेगा। प्रशिक्षण के मुख्य बिंदु। डिजिटल उपकरणों का उपयोग, स्मार्टफोन, टैबलेट और कंप्यूटर का उपयोग कैसे करें। ऑनलाइन बैंकिंग ऑनलाइन बैंकिंग सेवाओं का सुरक्षित उपयोग कैसे करें। Social media social media platforms का सुरक्षित और प्रभावी उपयोग। ईमेल और मैसेजिंग, ईमेल और अन्य मैसेजिंग सेवाओं का उपयोग। Online shopping e commerce platforms पर सुरक्षित खरीदारी कैसे करें। अन्य शहरों में भी होगा आयोजन। बेंगलुरु के बाद यह कार्यक्रम देश के अन्य प्रमुख शहरों में भी आयोजित किया जाएगा। प्रत्येक शहर में कार्यक्रम की तिथियां और स्थान की जानकारी समय समय पर दी जाएगी। पेंशन भोगी सशक्त और मजबूत बनेंगे। डिजिटल युग के दौर में पेंशन भोगी इस पहल से आर्थिक और मानसिक रूप से सक्षम बनेंगे। भविष्य में उन्हें किसी के ऊपर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। भारत पेंशन भोगी समाज का यह कदम पेंशन भोगियों को सशक्त और स्वयं निर्भर बनाने के लिए महत्वपूर्ण है। इस डिजिटल साक्षरता प्रशिक्षण कार्यक्रम से पेंशन भोगी न केवल अपने दैनिक जीवन में आसानी से तकनीक का उपयोग कर सकेंगे, बल्कि साइबर सुरक्षा और अपने अधिकारों के बारे में भी जागरूक होंगे। यह पहल पेंशन भोगियों के जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने और उन्हें आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। भारत पेंशन भोगी समाज का यह प्रयास सराहनीय है और इससे पेंशन भोगियों को अत्यधिक लाभ मिलेगा।